हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel knowledge and education adda में। दोस्तों, अभी तक हमने बीटीसी या डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के मैथ्स को पूरा पढ़ लिया और साथ ही हमने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी सॉल्व कर लिए हैं। और अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज से हम जो है बीटीसी या डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर के मैथ्स को ख़त्म करने के बाद साइंस की सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें हम साइंस के पूरे चैप्टर्स को ख़त्म करेंगे, साथ ही हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे और प्लस आपको मेरे इस चैनल के माध्यम से जो भी नोट्स होना चाहिए वो सारा नोट्स प्रोवाइड होगा और साथ ही मैं आपको पूरा तरीका भी सिखाऊँगी कि किस तरह से बीटीसी में लिखा जाता है जिससे पूरे मार्क्स मिल सके साइंस में, क्योंकि अक्सर बच्चों का साइंस और मैथ्स में ही बैक लग जाता है, तो इसलिए यहाँ पर ऐसा आपको नहीं होगा। आपको पूरी नॉलेज भी मिलेगी और प्लस आपको फ्री नोट्स भी प्रोवाइड हो जाएगा और साथ ही आपको जो है समझ में भी हर चीज़ आएगी। तो यहाँ पर आपको तरीका भी बताया जाएगा, तो आप बने रहिए मेरे चैनल के साथ और यहाँ पर साइंस को जो है डिटेल में पढ़ते रहिए और प्लस आपने मैथ्स के वीडियोस को नहीं देखा तो आप देख लीजिए। तो चलिए हम अब साइंस को स्टार्ट करते हैं, जिसमें फर्स्ट चैप्टर है सजीव वस्तुएँ। तो my dear friends, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पर टॉपिक है हमारा, सबसे पहला यूनिट है सजीव वस्तुएँ। ये चैप्टर थोड़ा सा लॉन्ग है आपका, इसे आप चैप्टर या यूनिट कुछ भी बोल सकते हैं, बस पढ़ना है हमें इनको। तो इसमें जो है मैं आपको पार्ट वाइज एक या दो पार्ट में ये चैप्टर आपका फिनिश हो जाएगा। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि सजीव वस्तुएँ क्या होती हैं, यानी द लिविंग थिंग्स क्या होता है। तो वह अभिव्यक्ति जिसे छूने मात्र से ही हमें चेतना का एहसास प्रकट होता है वह सजीवता कहलाती है और जिन वस्तुओं में यह चेतना पाई जाती है वह सजीव वस्तुएँ कहलाती हैं। जैसे पेड़ पौधे जंतु, क्योंकि इनमें सजीवता विद्यमान है इसीलिए इन्हें हम सजीव वस्तुएँ कहेंगे। तो अगर आपके पेपर में आएगा कि सजीव वस्तुएँ क्या होती हैं, तो जिनमें सजीवों के गुण पाए जाते हैं उन्हें हम सजीव वस्तुएँ कहें। जैसे यहाँ पर कुछ और भी बातें बताई गई हैं, सजीव, निर्जीव और मृतक के बारे में। तो सजीव क्या होता है, यानी लिविंग बींग्स जिसे हम कहते हैं। तो मनुष्य, हाथी, घोड़ा, बिल्ली, बंदर, विभिन्न पेड़ पौधे तब जब तक जीवित रहते हैं वे सजीव कहलाते हैं, क्योंकि इसमें वृद्धि होती है, पोषण होती है, श्वसन की क्रिया होती है, प्रजनन होती है, निश्चित जीवन चक्र आदि जीवन के कुछ सामान्य लक्षण पाए जाते हैं। यहाँ पर जो कुछ पॉइंट्स आपने भी पढ़े, जैसे कि पोषण, श्वसन, प्रजनन वगैरह, तो यहाँ पर जो है अभी हम नेक्स्ट चैप्टर में भी पढ़ेंगे इसमें प्रजनन के बारे में, जिसमें मनुष्य और साथ ही हम लोग पौधों के बारे में भी पढ़ लेंगे तो वहाँ पर आपका ये भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। बाकी वृद्धि तो आप जानते ही हैं कि क्या होती है, चीज़ों का बढ़ना। पोषण का मतलब होता है कि उनको किसी भी तरीके से न्यूट्रिशन देना, जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट के रूप में श्वसन की क्रिया जो हम निरंतर करते रहते हैं। और ऐसे ही हम बात करें अगर निर्जीवों के बारे में ना, यानी कि नॉन लिविंग थिंग्स क्या होती है तो मिट्टी, बालू, कोयला, मोटर गाड़ी, रेलगाड़ी, विभिन्न वस्तुएँ या विभिन्न धातुएँ, विभिन्न पदार्थ, जैसे कि आपने देखा होगा नौसादर हो गया, फिटकरी वगैरह, ये सभी क्या है, निर्जीव वस्तुएँ हैं, क्योंकि इसमें जीवन के प्रमुख लक्षण जैसे कि पोषण, श्वसन, प्रजनन वगैरह नहीं होते हैं। क्या आपने कभी किसी मिट्टी को मतलब कि वहाँ पर श्वसन करते देखा होगा? ऐसा होता ही नहीं है, क्योंकि मिट्टी जो होती है वो निर्जीव चीज़ें होती हैं। इसी टाइप से जैसे रेलगाड़ी, मोटर गाड़ी, जहाज़ आदि में भी गति करने के लिए हम बाहरी सोर्स से एनर्जी देखते हैं, वहाँ जो भी शक्ति हम उसमें प्रदान करते हैं वो बाहरी रूप से दी जाती है। और फिटकरी वगैरह में भी आपने कभी वृद्धि जो होती है वो बाह्य कणों के जमने से होती है, यानी धूल मिट्टी वगैरह उसमें अगर जम जाती है तब उसमें वृद्धि आप देखे होंगे। वृद्धि का मतलब है कि उसके ऊपर परत जम जाना, जिसे हम बाह्य वृद्धि कहते हैं। लेकिन यह जो है निर्जीवों की ही कैटेगरी में आता है, सजीव नहीं कह सकते इसे हम। और अगर हम बात करें कि मृतक क्या चीज़ होती है, यानी डेड क्या चीज़ होती है, मरी हुई चीज़ किसे कहते हैं, तो प्रत्येक जीवनधारी की एक निश्चित जीवन अवधि होती है और जीवन अवधि के पूर्ण हो जाने पर उनकी मृत्यु हो जाती है और मृत्यु के पश्चात जीवनधारी के शरीर को मृतक या शव कहते हैं। और बहुत सारे मनुष्य, पौधे और जंतुओं के मृत शरीर के अवशोषणों का मतलब जो भी अवशेष होते हैं उनका उपयोग करते हैं, जैसे चमड़ा और पशुओं की खाल बनाया जाता है और लकड़ी के पौधों के पेड़ों के तने से भी प्राप्त होते हैं। कहने का मतलब यह है कि हर एक जो सजीव चीज़ है उसमें जो है ये कंडीशन ज़रूर आती है, यानी मृतक की कंडीशन। तो एक और प्रॉपर्टी सजीवों में ऐड हो जाती है जो कि मृतक यानी डेड की प्रॉपर्टी, तो ये निर्जीवों में नहीं होती है दोस्तों। अब हम बात करते हैं सजीवों के बारे में। तो सजीवों में यहाँ पर क्या होते हैं, कुछ लक्षण होते हैं। सजीवों में बहुत सारे लक्षण पाए जाते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि सभी जीवधारियों में कुछ विशेष लक्षण पाए जाते हैं जिनके आधार पर हम निर्जीवों से उनको पृथक कर सकते हैं या निर्जीवों से उनको पृथक किया जा सकता है। जैसे अगर आपके लैंग्वेज में कहा जाए तो ये सारी चीज़ें क्या हो सकती हैं, ये सारी जो सजीवों के लक्षण में आप सोच सकते होंगे, जैसे श्वसन, श्वसन करना हो गया, पोषण करना हो गया, वृद्धि हो गई, उनमें उत्सर्जन होता है, उनमें प्रजनन होता है, ये सारी क्रियाएँ जो होती हैं वो सजीवों में ही होती हैं, निर्जीवों में नहीं होती हैं। तो सबसे पहले पॉइंट की अगर हम बात करें कि निश्चित आकार एवं माप होती है, यानी डेफिनेट शेप और साइज़ होता है। कोई भी अगर आपको इंसान दिख रहा है तो आप उसको कैसे कहते हैं कि वो एक इंसान है, क्यों नहीं उसको कह देते कि यह बिल्ली के जैसे दिखता है, क्योंकि इंसान का जो शेप है वो इंसान के जैसे है और बिल्ली का जो शेप है वो बिल्ली के जैसे ही होता है। तो यानी कि एक निश्चित जो डेफिनेट शेप और साइज़ होती है ये सजीवों में होती है। दूसरा लक्षण होती है उनकी कोशिकीय संरचना, यानी उनकी सेलुलर स्ट्रक्चर होती है। जैसे अभी आप जो है कोशिका के बारे में भी पढ़ेंगे।
तो यहाँ पर जो है कोशिका क्या होती है? कोशिका जो होती है मनुष्य के जीवन की सबसे छोटी इकाई होती है, यानी हमारी पूरी ह्यूमन बॉडी या कोई भी अगर लिविंग थिंग्स है, आपका सजीव है, तो वो कोशिका से ही निर्मित है, चाहे वो पौधे हो या फिर जंतु हो या फिर हम मनुष्य कोई भी। तो कोशिकाओं से मिलकर ऊतक बनते हैं और ऊतकों से मिलकर ऊतक तंत्र और ऊतक तंत्र से मिलकर अंग और अंग से मिलकर के अंग तंत्र बनते हैं और यही अंग तंत्र हैं जिनसे हमारा पूरा का पूरा शरीर बना है। तो इसी प्रकार से सभी मनुष्यों में या सभी सजीवों में जो होती है वो कोशिकीय संरचना होती है, यानी सेलुलर स्ट्रक्चर पाया जाता है। शारीरिक संगठन की बात करें तो सभी में क्या होता है, एक बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है, पूरी तरह से उसमें हाथ पैर वगैरह सब होते हैं। अमीबा वगैरह में हाथ पैर नहीं होते, लेकिन उनका एक शारीरिक संगठन होता है, उनकी बॉडी में भी एक तरह का संगठन होता है। उपापचय की बात करें अगर हम, यानी मेटाबॉलिज्म, तो ये दो टाइप का होता है, उपचय और अपचय। उपचय का मतलब होता है कि ऐसी मेटाबॉलिज्म या ऐसी उपापचय क्रिया जिसके कारण जो भी चीज़ें होती हैं वह बनती हैं, तो इनको जो है हम उपचय को रचनात्मक क्रियाएं भी कहते हैं। और जो अपचय होता है इसे हम विघटनात्मक, यानी कि इसे हम कह सकते हैं कि यह जो होता है वह ख़त्म करने वाला काम, यानी श्वसन की क्रिया जो होती है वो दहन वाला काम जैसे इसमें होता है, तो यानी ये विघटनात्मक होती है, तो इसे हम अपचय कहते हैं। और अपचय का उदाहरण जो है वह श्वसन है और उपचय का उदाहरण जो है वो पोषण है, और यही दोनों जो है वो उपापचय के प्रकार में आते हैं। अब रेस्पिरेशन की अगर हम बात करें, फिफ्थ पॉइंट में आपका है श्वसन। तो श्वसन जो है वह सभी जीवों में होता है। श्वसन की क्रिया के वजह से ही हम सभी सजीव जो हैं वह जीवित हैं, जिसकी वजह से हमें ऊर्जा मिलती है और हमारे शरीर में जो ग्लूकोज होता है उसका दहन जो है वह श्वसन के कारण जो ऑक्सीजन पाया जाता है उसी से होता है। पोषण की बात करें यानी कि न्यूट्रिशन, तो यह हमें कई रूपों में मिलता है, जैसे कि फैट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वाटर और मिनरल्स वगैरह, यानी कि वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, विटामिन, जल, खनिज लवण, ये सभी चीज़ें आपके न्यूट्रिशन में आती हैं। अगर आपने पोषण वाला चैप्टर नहीं देखा है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है सीटेट की सीरीज़ जब मैं पढ़ा रही थी उसमें, तो मैंने वहाँ पर पोषण के बारे में पढ़ाया है, बहुत ही डिटेल से उसमें मैंने बताया है। तो अगर आप उसे पढ़ लेंगे तो अभी आपको जो है टेट वगैरह भी क्वालिफाई करना होगा तो वो उसके लिए भी बहुत हेल्पफुल होगा और प्लस आपका इस चैप्टर से कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएगा। और साथ ही अभी नेक्स्ट भी आपको सेमेस्टर्स में जो भी साइंस के कॉन्सेप्ट है वो भी उसमें क्लियर हो जाएंगे। तो अगला यहाँ पर प्रॉपर्टी है sajeevo की वृद्धि यानी ग्रोथ। आपको पता है कि हम सभी छोटे बच्चे रहते हैं, फिर बाद में वो धीरे धीरे हम ग्रोथ करते जाते हैं और एट लास्ट में जब हम ओल्ड एज में पहुंच जाते हैं तो हमारी फिर डेथ हो जाती है, यानी कि एक वृद्धि की एक क्रिया होती है। तो वृद्धि जो होती है वो sajeevo में जो होती है, मनुष्यों की अगर हम बात करें तो एक निश्चित समय तक होती है, यानी कि हम इंसानों की अगर बात करें तो दस से बारह साल या फिर कह सकते हैं कि सोलह से अठारह साल तक भी जो होती है वो वृद्धि होती रहती है, यानी लंबाई में वृद्धि होती है। इसके अलावा और कुछ वृद्धियाँ होती हैं जो जीवन पर्यंत होती हैं, लेकिन उसे हम कह सकते हैं कि वो हमेशा नहीं होती है, लेकिन जो पौधे होते हैं उनकी लंबाई में हमेशा वृद्धि होती रहती है। और उत्सर्जन होता है मनुष्यों में भी और पौधों में भी, जिसे हम एक्सक्रीशन कहते हैं। जैसे कि मनुष्यों में जो एक्सक्रीशन होता है, जैसे यूरिन निकलता है बॉडी से, साथ ही पसीना यानी स्वेट जो निकलता है, और प्लस जो है आपकी बॉडी से सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड भी निकलता है जब आप श्वसन करते हैं तो। और पौधों में जो उत्सर्जन होता है वह जल के रूप में, और जब वो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो उसमें जल और साथ ही ऑक्सीजन भी निकलता है। और जब उनमें जब श्वसन की क्रिया होती है तो पौधों में भी जो होता है वो कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है। तो इस तरह से उनमें भी उत्सर्जन की क्रिया होती है और ये सभी लक्षण सजीवों में ही होते हैं। अब अब हम बात करते हैं गति यानी मूवमेंट की। तो जो भी सजीव होते हैं वो गति करते हैं, लेकिन प्लांट्स में गति नहीं होती है। उसमें जो गति होती है वो एक ही जगह पर होकर वो ऊपर की ओर बढ़ते जाते हैं या चारों तरफ से बढ़ते जाते हैं, तो उन्हें हम वृद्धि बोल सकते हैं। और संवेदनशीलता यानी कि अनुकूलन होता है, चाहे वो पौधे हों या फिर हम सजीव हो यानी जानवर हो या मनुष्य हो, क्योंकि सभी में सेंसिटिविटी होती है और एडेप्टेबिलिटी होती है। यानी कि सभी में क्या होता है, पौधों में भी अगर आपने जो है उनको किसी जगह से कट किया तो उनको भी पेन होता है, बट वो उसको बता नहीं सकते सकते हैं। और मनुष्यों में तो होता ही है। और इसी तरह से जितने भी सजीव होते हैं सभी में संवेदनशीलता और अनुकूलन होता है। और अनुकूलन तो अभी आप पढ़ेंगे इस चैप्टर में, तो डिटेल्स में मैं बताऊंगी, तो अभी इसके बारे में आप आगे ही पढ़ने वाले हैं। तो प्रजनन की बात करें तो रिप्रोडक्शन का मतलब होता है कि सभी सजीव अपने समान ही संतान की उत्पत्ति करते हैं, यानी कि रिप्रोड्यूस करते हैं अपने ही समान जो भी बेबी होते हैं उनको। तो ये भी प्रोसेस हम अभी पढ़ेंगे इस चैप्टर में तो नहीं, लेकिन नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम बात करेंगे यहाँ पे लाइफ साइकिल की, यानी जीवन चक्र। जीवन चक्र का मतलब है कि चाहे वो सजीव हो या निर्जीव हो, सभी में क्या होता है कि एक जीवन चक्र होता है। यानी सभी एक पहले छोटे बच्चे रहते हैं, चाहे वो प्लांट हो या फिर ह्यूमन हो या एनिमल्स हो, उसके बाद वो ग्रोथ करते जाते हैं, फिर वो यंग एज में पहुंचते हैं, फिर ओल्ड एज में पहुंचते हैं और फिर उनकी डेथ हो जाती है। यानी कि एक पूरी लाइफ साइकिल चलती रहती है। तो इस टाइप से एक सजीवों में लक्षण पाया जाता है। मैंने अभी तक जो भी चीज़ें आपको बताई इस चैप्टर में अभी तक सजीवों के लक्षण में, अगर आप चाहते हैं तो उसे आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको पेपर में इससे ऐसा क्वेश्चन नहीं आएगा, बस ये पूछ लेगा कि सजीवों के क्या लक्षण होते हैं, तो आप एक एक लाइन डिफाइन कर सकते हैं। जितना आपको नॉलेज मैंने दे दिया है उतना बहुत है, और अगर आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं।
अब हम बात करेंगे sajeev aur nirjeev me antar। मेन यही चीज़ होती है कि sajeev में ऐसी क्या चीज़ होती है और निर्जीवों में ऐसी क्या चीज़ होती है जो उनको अलग करती है एक दूसरे से, यानी difference between living and non living. दोस्तों यहाँ पर आपको जो है नोट्स प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। ये बुक की नोट्स मैं दे देती हूँ, इसके अलावा मेरी हैंड रिटन नोट्स भी आपको जिस चैप्टर में मुझे लगता है कि देना होगा मैं आपको प्रोवाइड कर दूँगी। तो यहाँ पर आपको बनी बनाई नोट्स मिल जाएगी, प्लस मैं इसका pdf आपके आ, इसी आ, मतलब कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी। पूरे चैप्टर में जो जो मैंने अभी तक पढ़ाया है इस चैप्टर का, इसका pdf इस चैप्टर का जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट जब पार्ट लेके जाऊंगी तो उसका डिस्क्रिप्शन में उसका वीडियो pdf मिल जाएगा, तो आप जो है उसको नोट करके अपना नोट्स बना सकते हैं। अब हम अंतर की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ अंतर के आधार दिए हैं, फिर उसके बाद sajeev aur nirjeev। सबसे पहला अगर अंतर का आधार लिया जाए तो निश्चित आकार तथा माप, यानी definite shape shape and size. तो sajeevo में जो होती है sajeev वस्तुओं की आकृति और आकार निश्चित होती है, जबकि nirjeev वस्तुओं की आकृति और आकार निश्चित नहीं होती है, वो कभी भी बदल सकती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर मैं कहूँ आपसे कि आपने कोई एक अलमारी बनवाई है, ठीक है, वो अलमारी छोटी भी हो सकती है और बड़ी भी। अगर आपने कोई चेयर या मेज़ बनवाया है, छोटे बच्चे के लिए बनवाया है तो वो छोटा होगा, बड़े के लिए बनवाया है तो बड़ा होगा, तो उसकी साइज़ आप बदल सकते हो, शेप भी। ऐसे ही हम बात करें नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है sajeevo aur nirjeevo में अंतर जो देती है वो है कोशिकीय संरचना। यानी कोशिकीय संरचना, सेलुलर स्ट्रक्चर जो होता है वो sajeevo का शरीर एक, एक अथवा अनेक कोशिकाओं का बना होता है। एक कोशिका का मतलब है जो एक कोशिकीय होते हैं, जैसे अमीबा और पैरामीशियम। और इस कोशिका में क्या होता है, जीव द्रव्य पाया जाता है। जबकि निर्जीवों की रचना कणों से अथवा विभिन्न भागों के जुड़ने से होती है और इसमें जो होती है वो कोशिकीय संरचना नहीं होती है। यानी निर्जीवों की जो रचना होती है वो कणों से मिलके बनी होती है, यानी कि जो भी पार्टिकल्स से मिलके बनते हैं। जैसे कि अगर वो लोहे की चीज़ है तो लोहे के पार्टिकल से बनेगी, अगर लकड़ी की चीज़ है तो लकड़ी के पार्टिकल से बनेगी। अब हम बात करते हैं शारीरिक संगठन की, यानी कि sajeevo की जो शारीरिक संगठन होते हैं वो कैसे होते हैं, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन। तो sajeevo में शारीरिक संरचना अनेक अंगों तथा अन्य तंत्रों से बनी होती है, जबकि निर्जीवों के आकार का गठन और इसके गठन इनके तत्वों या अन्य तत्वों के भागों के जोड़ने से होता है। जैसे विभिन्न धातुओं के बने भागों से जहाज की रचना होती है, तो ये इनका जो शारीरिक संगठन होगा वो विभिन्न प्रकार का होगा। अब हम यहाँ पर और भी प्रॉपर्टीज़ के बारे में देखते हैं। जैसे यहाँ पर आपका दिया गया है उपापचय। तो sajeevo में जो होता है मेटाबॉलिज्म, sajeevo में जो होती है वो रचनात्मक और विघटनात्मक क्रियाएं हर समय होती रहती हैं। एकदम वही चीज़ है मैंने अभी आपको बताया, रचनात्मक, रचनात्मक में क्या चीज़ आ जाएगी आपकी, आपका पोषण आ जाएगा, और विघटनात्मक में आपका श्वसन आ जाएगा। क्योंकि रचनात्मक में का अर्थ है कि चीज़ों की रचना की जानी, ठीक है। और विघटनात्मक का मतलब है कि उसको तोड़ देना, यानी कि श्वसन जब आप करते हैं तो ग्लूकोज का क्या हो जाता है, वहाँ पर ब्रेक हो जाता है। और निर्जीवों में ऐसा कुछ नहीं होता, निर्जीवों में कोई भी उपापचय क्रियाएँ की नहीं, क्रियाएँ नहीं होती, ना तो उसमें पोषण होता है और ना ही उनमें श्वसन होती है। अब हम बात करेंगे अगली प्रॉपर्टी तो है श्वसन की। श्वसन यानी रेस्पिरेशन। तो sajeevo में श्वसन की क्रिया होती है जिसके फलस्वरूप उन्हें ऊर्जा प्राप्त होती है, क्योंकि मैंने आपको अभी बताया कि जो हमारा बॉडी है जब ऑक्सीजन को लेता है तो वो ग्लूकोज को ब्रेक करता है, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ही क्या होता है, जो भी चीज़ होती है वो बर्न होती है, दहन होती है। जैसे अगर आप जो है जंगल से लकड़ी लेकर आते हैं तो जब आप उसको जलाते हैं तो वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही जलाते हैं। वैसे ही हमारा शरीर भी जो होता है वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही ग्लूकोज का क्या करता है, दहन करता है, जिसकी वजह से हमको एटीपी नामक ऊर्जा मिलती है, यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। और निर्जीवों में ऐसा कुछ भी नहीं होता, निर्जीवों में श्वसन की क्रिया होती ही नहीं है। अब हम बात करते हैं पोषण यानी न्यूट्रिशन, न्यूट्रिशन की। तो सभी सजीव भोजन ग्रहण करते हैं और शारीरिक क्रियाओं के लिए ऊर्जा इन्हें भोजन से ही प्राप्त होती है और निर्जीवों को भोजन की आवश्यकता ही नहीं होती है, क्योंकि इसमें कोई भी जैविक क्रिया नहीं होती है, यानी जैसे कि पोषण नहीं होता, श्वसन नहीं होता, उत्सर्जन नहीं होता, ये सब क्रिया निर्जीवों में नहीं होती है। और ग्रोथ की अगर हम बात करें, यानी sajeevo में क्या होती है, आ, sajeevo में जो होती है वो आंतरिक परिवर्तन के द्वारा वृद्धि होती है। यहाँ पर जो होती है आंतरिक परिवर्तन होती है और निर्जीवों में बाह्य कणों के जमने से वृद्धि होती है। बाह्य कणों का मतलब है कि धूल वगैरह जो उसमें जम जाते हैं उससे। अब हम बात करते हैं तो उत्सर्जन यानी कि एक्सक्रीशन की। तो sajeevo के शरीर जो होते हैं उसमें विभिन्न प्रकार के रासायनिक क्रियाओं के फलस्वरूप उत्सर्जी पदार्थ उत्पन्न होते हैं और ये पदार्थ उत्सर्जन क्रिया द्वारा sajeevo के शरीर से बाहर निकाले जाते हैं, जबकि निर्जीवों में उत्सर्जन की क्रिया ही नहीं होती है। और गति की बात करें यानी मूवमेंट जो होता है तो sajeevo में आंतरिक शक्ति के कारण गति होती है, मूवमेंट होता है, और निर्जीवों में इस प्रकार की गति नहीं होती है, उसमें केवल बाह्य शक्तियों के कारण गति होती है। जैसे अगर आप कहें कि एक कार जो है वो भी तो गति करता है, लेकिन कार गति कर कैसे रहा है, वो जो है अपने से नहीं कर रहा, बल्कि उसमें हमने जो है बाह्य शक्ति प्रोवाइड की है, यानी कि उसमें हमने इंजन में ऑयल वगैरह डाला है तभी वो मूव कर रहा है। अब हम बात करेंगे अगली प्रॉपर्टी जो है वो संवेदनशीलता यानी अनुकूलन, संवेदनशीलता तथा अनुकूलन। तो सभी सजीव जो हैं वो बाह्य उद्दीपनों के प्रति प्रतिक्रिया प्रदर्शित करते हैं तथा अपने को वातावरण के प्रति अनुकूलन में ढालते हैं और निर्जीवों में अनुकूलन नहीं पाया जाता है और ना ही उनमें कोई संवेदनशीलता होती है। क्या निर्जीव को कभी कोई चोट लगती है? तो ऐसा नहीं होता, वो टूट सकता है बट उसको कभी चोट नहीं लगेगी। प्रजनन की बात करें तो सभी सजीव अपनी जैसे संतान की उत्पत्ति करते हैं और निर्जीवों में प्रजनन की क्षमता का अभाव होता है। अब हम बात करते हैं जीवन चक्र या लाइफ साइकिल। तो sajeevo में जो होती है निश्चित जीवन चक्र होती है और निर्जीवों में ऐसा नहीं होता। अभी मैंने इसके बारे में आपको बताया भी था और फिर से वही चीज़ लिखी भी है प्रॉपर्टी में।
अब हम बात करते हैं प्राकृतिक वस्तुओं के बारे में, यानी Natural things क्या होती हैं। तो नई खोजों एवं नई नई प्रकार की वस्तुओं के उपयोग ने मानव सभ्यता को प्रभावित किया है और नई खोज ने नई युग की घोषणा की है। और इसमें जब मानव ने कृषि का विकास किया और वह समुदाय के रूप में रहने लगा, तब उसे विभिन्न प्रकार की वस्तुओं की आवश्यकता हुई और एक व्यवस्थित जीवन व्यतीत करने के लिए अनेक प्रकार की वस्तुओं की आवश्यकता महसूस हुई जो उसे विशेष सुविधाएँ प्रदान करती हैं। तो प्राकृतिक वस्तुएँ वो होती हैं जो हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं और प्राकृतिक वस्तुएँ कहलाती हैं, जैसे नदी, पहाड़, जीव जंतु, पेड़ पौधे, मिट्टी, खनिज, चंद्रमा, सूर्य, अनाज, मोम आदि चीज़ें क्या हैं, हमारी प्राकृतिक वस्तुएँ हैं। और भारतीय परंपरा में प्रकृति को माता के समान पूज्य माना जाता है, क्योंकि प्रकृति ही मानव की समस्त आवश्यकता की पूर्ति करती है और इसी कारण इसे भारत माता कहा गया है। आपके मेन पॉइंट्स जो है यही ऊपर की दो लाइंस में जो दिए गए हैं यही होंगे कि जो वस्तुएँ हमें प्रकृति से प्राप्त होती हैं उन्हें हम प्राकृतिक वस्तुएँ कहते हैं, और जैसे ये सारी चीज़ें, ठीक है। उसकी आगे आगे की जो लाइन है वो आपको समझ समझने के लिए दी गई है, वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। अब हम बात करते हैं प्राकृतिक वस्तुओं के वर्गीकरण के बारे में। तो जो प्राकृतिक वस्तुएँ होती हैं उनका वर्गीकरण कैसे होता है, classification of natural things. तो ऐसी सभी वस्तुएँ प्राकृतिक कहलाती हैं जो कि प्रकृति से प्रदत्त होती हैं, प्रकृति से प्राप्त होती हैं और प्रकृति में अनेक पदार्थों के प्रचुर भंडार होते हैं जो संसाधन के रूप में हमारे द्वारा उपयोग किए जाते हैं। और उपयोगिता की दृष्टि से इन्हें दो भागों में बांटा जाता है। पहला तो है जो समाप्त होने वाली वस्तुएँ हैं, यानी कि जो समाप्त ना होने वाली वस्तुएँ हैं, यानी कि रिवर्सिबल, जो चीज़ें हमें वापस से क्या हो सके, प्राप्त हो सके, जिन्हें हम रिवर्सिबल कर सकते हैं, जैसे मिट्टी और ऊर्जा। लेकिन इरिवर्सिबल वस्तुएँ यानी जो कि समाप्त हो जाती हैं, जैसे जल, वन, जीव जंतु, खनिज, कोयला, पेट्रोलियम आदि, ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, ख़त्म हो सकती हैं, समाप्त हो सकती हैं और दोबारा प्राप्त नहीं की जा सकती। और कुछ महत्वपूर्ण प्राकृतिक वस्तुएँ संसाधन में हैं, जैसे वायु है। वायु क्या है, पृथ्वी, पृथ्वी ही एकमात्र ऐसा ग्रह है जिसके चारों ओर ऑक्सीजन होता है, ऑक्सीजन युक्त वायुमंडल है और यही कारण है कि यहाँ जीवन है। और वायु में विभिन्न गैसों की मात्रा निश्चित होती है और इन गैसों के प्रतिशत में परिवर्तन से जीवों की आवश्यकता की परिस्थितियाँ क्या हो जाती है, प्रभावित होती है। जैसे अगर वायु में कहा जाए तो क्या होता है, वायु में जो होता है वो 78% हमारा क्या होता है दोस्तों, नाइट्रोजन होता है, ठीक है। इसके अलावा जो आपका बचा हुआ ट्वेंटी वन परसेंट है वो आपका क्या होता है, ऑक्सीजन यानी ओ टू होता है। और इसके अलावा जो है zero point zero three percent जो होता है वो कार्बन होता है, ठीक है। तो इस टाइप से जो है इसके अलावा जो अन्य गैसें इसमें उपस्थित होती हैं। और जल जो है वह प्रकृति की सबसे बहुमूल्य संपदा है। पृथ्वी ग्रह की जीवन दायिनी विशेषताओं में पानी की उपस्थिति भी महत्वपूर्ण है। पृथ्वी पर लगभग जल का जो है सेवेंटी फाइव परसेंट है, जिसे हाइड्रोस्फीयर कहते हैं। यानी पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा जल पाया जाता है। और मिट्टी की अगर हम बात करें तो मिट्टी अथवा भूमि भी एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है और मिट्टी द्वारा हमारे लिए खाद्यान्न, सब्जियाँ, औषधियाँ, लकड़ी इत्यादि की पूर्ति जो है मिट्टी में उगने वाले पौधों के उत्पादन से होती है। और लवण जो है, लवण या खनिज ऐसे प्राकृतिक संसाधन हैं जो प्रकृति में प्रचुर मात्रा में होने के बाद भी समाप्त होने वाले हैं और आ, मतलब कि चाहे वो कितना भी हो लेकिन वो फिनिश हो जाएंगे अगर ज़्यादा यूज़ हो गया तो। तो इन खनिजों की मात्रा सभी स्थानों पर एक जैसी नहीं होती है। अब अगली पॉइंट्स की अगर हम बात करें यहाँ पर तो वो है आपकी ऊर्जा। यानी ऊर्जा क्या होती है? ऊर्जा जो होती है वो कोयला, लकड़ी, पेट्रोलियम, जल शक्ति आदि ऊर्जा के मुख्य स्रोत हैं और ऊर्जा के दो स्रोतों के जो है वो दो भागों में बांटा गया है। पहला जो है वह क्या है? अनवीनीकरण या पारंपरिक साधन है। दूसरा जो है नवीनीकरण या गैर पारंपरिक साधन है। यानी जो पारंपरिक साधन की बात करें, जो चीज़ें क्या हो जाती हैं, जो ऊर्जा क्या हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी, तो उसे हम पारंपरिक कह सकते हैं। यानी कि कोयला और पेट्रोलियम जो है वो हमारे पारंपरिक साधन है और ये ख़त्म हो जाएंगे, इसीलिए इनका यूज़ जो होगा वो हमें अपनी मितव्ययता से करनी चाहिए। और नवीनीकरण यानी कि जो चीज़ें हमें क्या हो सके दोबारा हम उसको बना सकते हैं, यानी रिवर्सिबल हो सकता है। जैसे सौर विकिरण यानी कि सूर्य की जो किरणें होती हैं, हवा हो गया, या फिर नाभिकीय विघटन से जो भी उत्पन्न ऊर्जा होती है, ये सारी चीज़ें आप अपने से बना सकते हैं क्योंकि ये जो है वापस आपको मिल जाएंगी, इसीलिए हम इन्हें नवीनीकरण कहते हैं, यानी कि जो कि दोबारा नया बनाया जा सकता है। अगला जो है हमारा पॉइंट पौधे और जंतु। तो पौधे और जंतु भी प्राकृतिक साधन है क्योंकि पौधे और जंतु मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करने के साथ ही पर्यावरणीय संतुलन के लिए भी आवश्यक है। पेड़ पौधे सौर ऊर्जा ग्रहण करके संपूर्ण जगत हेतु हेतु क्या करते हैं, भोजन का निर्माण करते हैं और इन्हीं से हमें क्या मिलती है, औषधियाँ मिलती हैं और ईंधन वस्त्र जो होते हैं हमें इन्हीं से मिलते हैं, चमड़ा वगैरह खाद भी इन्हीं से प्राप्त होता है। और पेड़ पौधे एवं जंतु एक दूसरे के पूरक हैं तथा दोनों ही पारस्परिक जो पारिस्थितिक तंत्र होते हैं उनके जैविक घटक हैं। कोयला और पेट्रोलियम की बात करें तो कोयला एवं पेट्रोलियम ऐसे उपयोगी पदार्थ हैं जिनके अस्तित्व से कई बहुमूल्य उपयोगी कार्बनिक पदार्थ जो होते हैं वो अलग अलग प्राप्त हो सकते हैं। कोयला, पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है। कोयले के भंजक आसवन से हमें कोल गैस यानी coal gas, ammonium coal, coal tar, coke आदि प्राप्त मिलता है। यानी कि अगर आपसे कोई पूछे कि कोल वगैरह आपसे कहाँ से बनते हैं, कोक वगैरह, तो आपको जो है पता चलेगा कि कोयले के भंजक आसवन से ही हमें कोल तार या कोक वगैरह मिलते हैं और कोल गैस भी इन्हीं से प्राप्त होता है। अब हम बात करते हैं दोस्तों पेट्रोलियम की। तो पेट्रोलियम क्या होता है कि एक गाढ़ा काले रंग का एक दुर्गंध युक्त तेलीय पदार्थ होता है जो कि चट्टानों में छेद करके निकाला जाता है।
कच्चे तेल पेट्रोलियम में ठोस, द्रव व गैस हाइड्रोकार्बन होते हैं। इसमें जल, नमक व रेत के कण भी उपस्थित होते हैं। तो पेट्रोलियम जो होता है वो आपको क्या मिलेगा, चट्टानों से ही प्राप्त होता है। यह जो होता है मतलब कि बहुत सालों के बाद जब उसमें जीवाश्म वगैरह जब नीचे दब जाते हैं, फिर उनको जब वापस, जब उनका क्या हो जाता है कि वो वापस जब पलट जाती है तो ऊपर निकल के जब आते हैं तो वो हमें पेट्रोलियम के रूप में प्राप्त होते हैं। तो इसके कारण क्या होता है कि ये हमारा जो है पेट्रोलियम वगैरह ये सभी क्या है आपका अनवीनीकरण स्रोत में आएगा, क्योंकि इन्हें आप दोबारा प्राप्त अभी नहीं कर सकते। जब पृथ्वी आपको कहा जाता है कि पलटेगी तब मिल सकता है, तो ऐसा तो होगा नहीं। तो यहाँ पर क्या है कि मतलब जो चीज़ें हैं बहुत सालों तक, लाखों सालों तक जब नीचे दब जाती है तो उनके सड़ने गलने से ही पेट्रोलियम बनता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पार्ट टू लेकर आएंगे, तो आप ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ। तो thank you so much for watching.